आज का हमारा टॉपिक है सब्ट्रेक्शन आफ्ट मैट्रिसिस इस टॉपिक को हम एक एक्जेंपल की मद्द से समझते हैं एक्जेंपल में हमें दो मैट्रिसिस A और B दी गई है और हमें इनकी सब्ट्रेक्शन को फाइंड करना है दोनों matrices को subtract करने के लिए इनका same order होना ज़रूरी है मैट्रिस A का order 2x2 है जब कि मैट्रिस B का order भी 2x2 है दोनों matrices का order आपस में same है जिसकी वज़ा से हम इन दोनों matrices को subtract कर सकते हैं subtraction के लिए हमें matrices A और B की first rows के first elements को सबसे पहले subtract करना होगा इसके बाद दोनों matrices की second rows के first elements को subtract किया जाएगा थर्ड स्टेप में दोनों matrices की first rows के second elements को आपस में add किया जाएगा च्यूंकि मैट्रिस B की first row के second element के साथ negative sign है जिसकी वज़ा से हम मैट्रिस A और B की first rows के second elements को add करेंगे आहिर में दोनों matrices की second rows के second elements को subtract किया जाएगा जिससे हमें ये मैट्रिक्स हासिल हो जाएगी और जब हम इस मैट्रिस को simplify करेंगे तो simplification के नतीजे में हमें ये मैट्रिस हासिल हो जाएगी और ये मैट्रिस हमारी A और B मैट्रिस की subtraction की resultant मैट्रिस हो की So this is the lesson of this session और जब हमें ये मैट्रिस हो जाएगी